corona virus से भारत में हालात बेशक बदतर हो चुके हैं, लेकिन अधिकांश मामलों में मरीजों की रिकवरी हो रही है। हालांकि ये बीमारी का एक नया रूप है, इसलिए हल्के लक्षण भी नजरअंदाज नहीं किए जा सकते हैं। यही कारण है कि चौदह दिन के रिकवरी पीरियड में पांचवें दिन से लेकर दसवें दिन तक का समय बेहद महत्वपूर्ण समझा जाता है। इस टाइमलाइन के दौरान कुछ खास बातों पर बहुत बारीकी से गौर किया जाना चाहिए। लक्षणों पर रखें नजर। कोरोना वायरस के ज्यादातर मामले हल्के लक्षण वाले ही होते हैं, जिन्हें घर पर आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। डॉक्टर्स कहते हैं कि शरीर में पांचवें दिन से दिखने वाले लक्षणों को मॉनिटर करने और समझने की जरूरत होती है। यदि कोई व्यक्ति अपने रिकवरी पीरियड के मिडिल में हो और उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई तो उसे कुछ विशेष बातों पर ध्यान देने की जरूरत है, जैसे लक्षण वैसी रिकवरी। इन्फेक्शन के शुरुआती दिनों में लक्षण काफी भ्रम पैदा कर सकते हैं। इस दौरान कुछ लोगों में हल्के लक्षण दिख सकते हैं, जबकि कुछ लोगों में लक्षण नजर ही नहीं आते हैं। हालांकि पाँच से दस दिन के बीच में बॉडी में इन्फेक्शन की गंभीरता को समझा जा सकता है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक पाँच से दस दिन का आइसोलेशन पीरियड उन जटिलताओं को सामने ला सकता है जो कोविड नाइन्टीन के बाद आपको झेलने पड़ सकते हैं। साथ ही इन्फेक्शन की गंभीरता का भी संकेत दे सकता है, जिसे समय रहते समझना बहुत जरूरी है। कोरोना वायरस से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को पाने के लिए बने रहें हमारे चैनल के साथ।